हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका thermal properties of matter chapter का है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, a blacksmith fixes iron ring on the rim of the wooden wheel of a horse cart. The diameter of the rim and the iron ring are इतना मीटर और इतना मीटर। देखो यहाँ पे blacksmith क्या कर रहा है, एक आयरन रिंग को जो है वुडन व्हील में फिट कर रहा है। जैसे मान लो ये एक वुडन व्हील है और ये आयरन रिंग है। अब उस आयरन रिंग को क्या किया जा रहा है, इस वुडन व्हील में फिट किया जा रहा है। और यहाँ पे जो आयरन रिंग है और वो जो वुडन व्हील है ना उसका डायमीटर भी दे रखा है। जो देखो रिम का जो डायमीटर दे रखा है इतना दे रखा है, और जो आयरन रिंग है उसका डायमीटर इतना दे रखा है, ठीक है। रिम मतलब rim of wooden wheel, rim of wooden wheel, ठीक है। तो यहाँ पे रिम का मतलब वुडन व्हील की ही हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो रिम है मतलब वुडन व्हील है उसका डायमीटर ज़्यादा है और ये आयरन रिंग का डायमीटर कम है। इसीलिए देखो इसे मैंने छोटा बना रखा है, इसे मैंने बड़ा बना रखा है। ये आपका वुडन व्हील है, ये आयरन रिंग है, तो इसी आयरन रिंग को इसमें फिट करना है। तो ये इसमें फिट होगा कैसे करके, देखो यहाँ पे ये जो आयरन रिंग है अगर हम इसे टेम्परेचर देंगे तो टेम्परेचर देने से इसका लीनियर एक्सपेंशन होने लगेगा, तो फाइनली इसका, अ, लीनियर एक्सपेंशन होने से इसका डायमीटर इंक्रीज करने लगेगा और फाइनली एक टाइम के बाद ये इसमें फिट हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अभी तो देखो इसका टेम्परेचर कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस है, ये इसका इनिशियल टेम्परेचर है। टी वन कितना दे रखा है, 27 डिग्री सेल्सियस। अब क्वेश्चन में पूछा भी है to what temperature should the ring be heated so as to fit the rim of the wheel. वो ये कह रहा है कि इस आयरन रिंग को कितने टेम्परेचर तक हीट दी जाए ताकि ये जो है वो जो व्हील है, ये जो वुडन व्हील है, इस वुडन व्हील में फिट हो जाए। तो टेम्परेचर इसीलिए दी जा रही है क्योंकि टेम्परेचर देने से इसका डायमीटर इंक्रीज करने लग जाएगा और उसका डायमीटर हमें कितना इंक्रीज करना है, इतना ही इंक्रीज करना है डी टू। जब इसका डायमीटर ऐसे डी टू हो जाएगा, डायमीटर जब डी टू हो जाएगा तो then ये इसमें फिट हो जाएगा। तो हमें टेम्परेचर बताना है, to what temperature should the ring be heated, ठीक है। टी टू हमें फाइंड करना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो टेम्परेचर देने से इसका लीनियर एक्सपेंशन होगा, तो क्योंकि इसका लीनियर एक्सपेंशन होगा मतलब इसका लेंथ ये इंक्रीज करने लगेगा, तो यहाँ पे हम जो फॉर्मूला लगाएँगे वो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन का ही फॉर्मूला लगाएँगे। तो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन क्या होता है आपका, अल्फा होता है, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है ये कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, इसका फॉर्मूला होता है आपका change in length, delta L मतलब चेंज इन लेंथ, इसकी लेंथ अभी ये है तो हमें इसकी लेंथ को चेंज करना है, इंक्रीज करना है, इसे इंक्रीज इन लेंथ भी बोला जाता है, divided by original length, original length मतलब एल वन हम इसे बोल सकते हैं एल वन, और यहाँ पे आ जाएगा आपका चेंज इन टेम्परेचर। भाई टेम्परेचर हमें चेंज करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, तभी तो इसका लेंथ इंक्रीज करेगा। ओके, अब देखो चलो इसे हम आगे देखो कैसे लिख सकते हैं। यहाँ पे ये अल्फा, ये कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है, तो ये चेंज इन लेंथ है। अगर आपको लेंथ चेंज करनी है, कितनी लेंथ आपने चेंज की है, चेंज इन लेंथ है, तो चेंज इन लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे हम, final length L two minus original length, final length minus original length. Final length हमें इतनी चाहिए, इस आयरन रिंग को हमें इतना करना है ना, तो फाइनल लेंथ इतनी चाहिए, और उसकी ओरिजिनल लेंथ ये है, ये एल वन इसकी ये ओरिजिनल लेंथ है, ठीक है, जो इसका सरकमफेरेंस है, और फाइनल लेंथ जो इसका सरकमफेरेंस है, ठीक है।
डिवाइडेड बाय ये एल वन ओरिजिनल लेंथ, और ये चेंज इन टेम्परेचर को कैसे लिखेंगे, final temperature minus initial temperature, यही फाइनल टेम्परेचर मुझे निकालना है, इनिशियल टेम्परेचर तो दे रखा है, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो इसे आगे करते हैं, अल्फा वन ये लेंथ है, ये फाइनल लेंथ है, मतलब हमें इस रिंग की लेंथ, ये इसका सरकमफेरेंस, ये इसकी लेंथ है, हमें इतनी इसकी लेंथ करनी है। तो मान लो ये डी टू अगर इसका डायमीटर है तो इसका रेडियस क्या होगा, are to होगा, और इसका रेडियस क्या होगा, आर वन होगा, समझ में आ रहा है ना। तो चलो हम एल टू अगर मुझे ये वाली ये फाइनल लेंथ अगर निकालनी है, ये वाली लेंथ, तो मैं क्या करूंगा, सरकमफेरेंस का फॉर्मूला एल टू की जगह में सरकमफेरेंस का फॉर्मूला लिख दीजिए यहाँ पे, टू पाई are to, ये वाला लेंथ माइनस ओरिजिनल लेंथ तो ये है, तो ये हो जाएगा आपका टू पाई आर वन, और यहाँ पे भी ओरिजिनल लेंथ एल वन है टू पाई आर वन, और ये डेल्टा टी के लिए क्या आएगा, T two minus T one आएगा, ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। तो फाइनली हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, alpha one is equal to ये टू पाई are to की जगह में हम क्या लिख सकते हैं, देखो are to क्या होगा बच्चों, are to होगा आपका D two divided by two, R one क्या होगा आपका D one divided by two, ठीक है। तो यहाँ पे are to की जगह में लिख दिया मैंने D two divided by two, ये टू पाई आर वन की जगह में लिख दिया D one divided by two, और ये हो गया आपका टू पाई, और ये आर वन की जगह में D one divided by two, और ये T two minus T one, ठीक है, समझ में आ रहा है इतना। ये टू से टू कट जाएगा, ये टू से टू ये कटेगा, तो finally alpha one is equal to क्या हो जाएगा आपका pi D two minus pi D one divided by pi D one, और ये T two minus T one, ठीक है। तो यहाँ पे ये अल्फा वन, यहाँ पे पाई कॉमन आ जाएगा, pi D two minus D one और ये पाई डी वन और T two minus T one, ठीक है। तो ये पाई से पाई कट जाएगा। तो आपके एनसीईआरटी में डायरेक्ट इसी फॉर्मूले को लिखा हुआ था, ठीक है। तो ये फॉर्मूला देखो डिराइव हो गया। <clears throat> तो फाइनली ये हो गया आपका। अब देखो हमें निकालना क्या है, टी टू निकालना है, तो टी टू कैसे निकालेंगे, तो मैं इसे इधर भेज रहा हूँ, अल्फा वन को इधर भेज रहा हूँ, ठीक है। तो ये T two minus T one is equal to D two minus D one, और ये अल्फा वन भी आएगा और ये डी वन भी यहाँ पे आएगा। हमें क्या करना है, ये टी टू निकालना है, तो T two is equal to क्या हो जाएगा, D two minus D one alpha one D one, और ये टी वन इधर प्लस हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे वैल्यूज देखो, देखो ये जो आयरन रिंग का जो डायमीटर था वो ये दे रखा था, ठीक है। आयरन रिंग का डायमीटर ये है, डी वन ये आयरन रिंग है, तो आयरन रिंग का जो डायमीटर डी वन दे रखा है ये दे रखा है आपका 5.231, और ये रिम का डायमीटर ये वाला दे रखा था, तो ये ज्यादा था, ठीक है। तो डी टू कितना दे रखा है, डी टू दे रखा है आपका five point two four three, five point two four three. बस इस वैल्यू को यहाँ पुट करना है, बाकी कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलिए इस वैल्यू को पुट करते हैं, तो यहाँ पे ये T two is equal to हो जाएगा D two minus D one. D two किसका डायमीटर है, ये जो बड़ा वाला डायमीटर है, फाइनल डायमीटर, ये ओरिजिनल डायमीटर है, ये रिंग का डायमीटर है, ये वुडन व्हील का डायमीटर है, ठीक है। तो वुडन व्हील का जो डायमीटर दे रखा है वो रिम का डायमीटर मतलब वुडन व्हील, ये इतना दे रखा है 5.243, तो यहाँ पे आएगा 5.243 माइनस 5.231, ये इसका डायमीटर है ओरिजिनल रिंग का, और यहाँ पे डिवाइडेड बाय ये अल्फा, अल्फा की वैल्यू देखो यहाँ पे हमें ये गिवन है अल्फा की वैल्यू, ये कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है। मे बी आपकी एनसीईआरटी के में जो क्वेश्चन दे रखा है वहाँ पे ये वैल्यू प्रिंट नहीं है, पर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये वैल्यू प्रिंट होगी। 1.2 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, ठीक है, कांस्टेंट है, 1.2 इंटू टेन की power minus five into D one, D one कितना है आपका, डी वन है आपका 5.231, फिर प्लस ये आपका टेम्परेचर, इनिशियल टेम्परेचर, तो इनिशियल टेम्परेचर कितना है 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 27 डिग्री सेल्सियस। चलिए इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो T two is equal to क्या होगा, इसको इससे सब्ट्रैक्ट कीजिए तो फाइव माइनस फाइव तो जीरो है, फिर टू माइनस टू भी जीरो आ रहा है, फिर थ्री में से वन कटा टू आ रहा है, फिर फोर में से थ्री कटा वन आ रहा है, तो zero point zero one two, ठीक है। नाउ देखो अब मैं इसको, इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, कैलकुलेटर से मल्टीप्लाई करके बताता हूँ अभी। इसकी जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 6.2772, ठीक है, ये इंटू टेन की पावर माइनस फाइव भी है ना, तो चलो इसे ऊपर भेज देते हैं, ये इंटू टेन की पावर फाइव हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, plus twenty seven degree Celsius, okay. चलिए इससे आगे क्या किया जाएगा देखो बताता हूँ यहाँ से। ये T two is equal to हो जाएगा आपका, देखो ये zero point zero one two है तो मैं इसे कुछ इस तरीके से लिख रहा हूँ, जीरो पॉइंट ये डेसिमल है ना, डेसिमल को मैंने आगे शिफ्ट कर दिया तो मैंने इसे ट्वेल्व इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लिख दिया, इसको इस वैल्यू को ट्वेल्व इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मैंने लिख दिया, लिखा जा सकता है ना। ये टेन की power five divided by six point two seven seven two और ये plus twenty seven degree Celsius, ठीक है। तो देखो जैसे यहाँ पे six point two seven seven two है ना, तो चलो इसे राउंड ऑफ में सिक्स पॉइंट टू सेवन भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो मैं इसे इन दोनों को मैं डिवाइड करके बता रहा हूँ कितना आ रहा है, कैलकुलेटर से डिवाइड करके बता रहा हूँ। तो इसका जो डिवीजन आ रहा है वो आ रहा है वन पॉइंट नाइन वन, टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर फाइव क्या होगा, टेन की power two plus twenty seven degree Celsius. फिर T two is equal to इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वन नाइन्टी वन हो जाएगा प्लस ट्वेंटी सेवन, और इनको जब ऐड करोगे तो seven plus one eight, nine plus two eleven, one plus one two, two hundred eighteen degree Celsius. इतना टेम्परेचर, टेम्परेचर ही हमें बताना था कि कितना टेम्परेचर उस रिंग को दिया जाए ताकि वो उस वुडन व्हील में जाकर के फिट हो जाए, तो इतना टेम्परेचर हमें उसे देना पड़ेगा, ओके।